हेलो डियर डॉक्टर्स, तो आज का हमारा टॉपिक है हाइपरट्रॉफी। ओके, तो प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि अगर मान लीजिए हमारी कोई नॉर्मल सेल है और ये कोई नॉर्मल फिजियोलॉजी परफॉर्म कर रही है, यानी इसकी जो भी नॉर्मल फंक्शनिंग है वो परफॉर्म कर रही है, तो हम कहेंगे कि जो सेल है वो होम्योस्टेसिस में है, यानी हम कहेंगे कि जो सेल है वो अपनी नॉर्मल फिजियोलॉजिकल स्टेट में है, स्टेट में है। लेकिन मान लीजिए कि सेल के ऊपर वर्कलोड ज़्यादा आ जाता है, यानी कि आप एक नॉर्मल इंसान थे और आप अचानक से आपके दिमाग में आता है कि चलो हमको जिम करनी चाहिए, तो आप जिम में चले जाते हैं। आप जिम में आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये सेल के ऊपर एक स्ट्रेस है, जो आपकी मसल की जो सेल है उनके ऊपर क्या है, एक स्ट्रेस है, एक वर्कलोड है उनके ऊपर। तो पहले मान लीजिए सेल नॉर्मल स्टेट में थी, फिर इसके पास क्या आ गया, स्ट्रेस आ गया, यानी कि इंक्रीजिंग वर्कलोड आ गया। ठीक है, सेल के ऊपर क्या आ गया, वर्कलोड आ गया। अब जब किसी भी सेल के ऊपर वर्कलोड आएगा तो सेल क्या करेगी, अपने अंदर वो सारे नेसेसरी चेंजेस करेगी जिससे वो इस स्ट्रेस को क्या कर सके, विदस्टैंड कर सके, यानी इस स्ट्रेस को झेल सके, इस स्ट्रेस से कोप अप कर सके। इसके लिए क्या करेगी सेल, अपने अंदर जो भी नेसेसरी चेंजेस होंगे उनको करेगी। और सेल का ये करना, सेल का अपने अंदर नेसेसरी चेंजेस करना उस स्ट्रेस का सामना करने के लिए, ये कहलाता है सेल एडेप्टेशन। क्या कहलाता है, सेल एडेप्टेशन कहलाता है। ये मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था। और सेल का एडेप्टेशन यानी सेल का उस स्ट्रेस से कोप अप करने का जो तरीका है उसमें कई सारे मेथड आते हैं। एक तो ये तरीका होता है कि सेल क्या करे, अपने साइज को इंक्रीज कर ले। अगर सेल अपना साइज इंक्रीज करती है तो सेल के साइज इंक्रीज करने से उसका फंक्शनल जो सरफेस एरिया है वो बढ़ जाता है, और फंक्शनल सरफेस एरिया बढ़ जाता है तो उतनी ही ज़्यादा एंजाइम्स रिलीज होते हैं, उतनी ही ज़्यादा प्रोटीन बनती है उसके अंदर, और वो इस स्ट्रेस से आसानी से क्या कर लेती है, सामना कर लेती है। तो सेल अगर अपना साइज या फिर फंक्शनल एक्टिविटी इंक्रीज करके अगर इस स्ट्रेस को ओवरकम करती है तो इस तरीके को हम हाइपरट्रॉफी बोलते हैं, और इसी तरीके को हमने डिटेल में पढ़ना है अभी। ठीक है, एक और तरीका होता है जिसके बारे में थोड़ा सा सुन लीजिए कि अगर सेल नंबर इंक्रीज करती है, मान लीजिए किसी काम को पहले दस सेल मिलकर कर रही थी और मान लीजिए स्ट्रेस आ गया तो सेल ने अपना नंबर इंक्रीज कर लिया, दस से वो बीस हो गए, अब वो बीस सेल उस मिलके उस काम को कर रहे हैं, तो जब आदमी ज़्यादा हो जाएंगे तो काम करने में आसानी रहेगी। तो सेल अगर अपना नंबर इंक्रीज करके अगर उस स्ट्रेस को विदस्टैंड करती है तो उसको हाइपरप्लेसिया बोलते हैं। ठीक है, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो अभी हमें पढ़ना है हाइपरट्रॉफी। हाइपरट्रॉफी यानी कि हाइपरट्रॉफी क्या होती है, जिसमें सेल क्या करती है, सेल क्या करती है, अपना साइज इंक्रीज कर लेती है। क्या कर लेती है, साइज इंक्रीज कर लेती है। चलो हम हाइपरट्रॉफी को डिटेल में पढ़ते हैं। तो हाइपरट्रॉफी क्या होता है कि response, in the response of stress, यानी स्ट्रेस के रेस्पॉन्स में सेल क्या कर लेती है, अपनी साइज इंक्रीज कर लेती है। मान लो पहले इस, इस तरीके से सेल्स थी किसी भी ऑर्गन में, और अब क्या कर लेंगी, स्ट्रेस आया, क्या आया, स्ट्रेस आया, तो स्ट्रेस आने की वजह से सेल्स ने क्या कर लिया, अपना साइज इंक्रीज कर लिया। अच्छा, अब साइज इंक्रीज करने से क्या होगा, जब साइज इंक्रीज हो गया तो इन सेल्स का अब सरफेस एरिया भी ज़्यादा है, सरफेस एरिया ज़्यादा है तो इसमें बनने वाली प्रोटीन्स, इसमें बनने वाले एंजाइम्स और इसमें बनने वाले जो पिगमेंट्स हैं, इन सब का भी अमाउंट क्या होगा, ज़्यादा होगा, और ये सब क्या करेंगे, इस सेल को हेल्प करेंगे इस स्ट्रेस को विदस्टैंड करने में। बात समझ में आई, बात समझ में आई, ठीक है। तो अब देखो होता क्या है कि एक ऑर्गन है, ठीक है, जिसके अंदर सेल्स थी, उसके अंदर स्ट्रेस आया तो सेल्स ने अपना साइज़ इंक्रीज कर लिया। अगर सेल्स अपना साइज़ इंक्रीज कर रही हैं तो क्या वो ऑर्गन अपना साइज़ इंक्रीज नहीं करेगा? क्योंकि सेल्स किसके अंदर है? उस ऑर्गन के अंदर ही है ना। मान लो लिवर था, लिवर की सेल्स का साइज़ बढ़ गया, तो लिवर की अगर सेल्स का साइज़ बढ़ गया तो ज़ाहिर सी बात है लिवर का साइज़ भी बढ़ेगा, क्योंकि सेल्स किसके अंदर है? लिवर के अंदर ही तो है। तो उसी तरीके से अगर मैं बात करूँ, एक ऑर्गन है जिसके अंदर हाइपरट्रॉफी हुई है, कोई भी ऑर्गन है जिसके अंदर हाइपरट्रॉफी हुई है, उसको मैं बोल रहा हूँ हाइपरट्रोफाइज्ड ऑर्गन। क्या बोलते हैं? हाइपरट्रोफाइज्ड ऑर्गन बोलते हैं। तो जो हाइपरट्रोफाइज्ड ऑर्गन होते हैं उसके अंदर नंबर ऑफ सेल्स तो सेम रहती हैं, नंबर ऑफ सेल्स तो क्या होती हैं, सेम रहती हैं, जस्ट उनका साइज जो होता है वो बढ़ जाता है सेल्स का, और ऑर्गन हमें थोड़ा सा बड़ा दिखने लगता है। ठीक है, देखो अब दो तरह की सेल्स होती हैं। एक वो सेल होती हैं जिन जो नॉन डिवाइडिंग है, यानी ये सेल डिवाइड नहीं कर सकती, जिनके पास डिवाइड करने की कैपेसिटी नहीं होती है, जैसे कि मायोकार्डियल फाइबर्स। ठीक है, मायोकार्डियल फाइबर्स हैं। ठीक है, अब इनके पास मान लीजिए डिवाइड करने की कैपेसिटी नहीं है, तो अगर इनके ऊपर स्ट्रेस आएगा, क्या आएगा? स्ट्रेस आएगा, तो ये कैसे इसको विद स्टैंड करेंगी? तो जब इनके ऊपर स्ट्रेस आएगा तो ये क्या कर लेंगे, अपना साइज इंक्रीज कर लेंगी। क्या कर लेंगी? साइज इंक्रीज कर लेंगी। लेकिन मान लीजिए कोई दूसरी सेल है, मान लीजिए कोई दूसरी सेल है जो क्या कर सकती है, डिवाइड कर सकती है। क्या कर सकती है? डिवाइड कर सकती है। तो इसके पास दोनों तरीके हो सकते होते हैं। इसके पास एक तरीका तो ये होता है कि ये अपना साइज इंक्रीज कर ले, क्या कर ले, साइज इंक्रीज कर ले। और दूसरा तरीका होता है कि ये क्या कर ले, सेल डिवीजन कर ले, यानी कि नंबर इंक्रीज कर ले। यानी जो सेल डिवाइड करती हैं उनके पास दोनों तरीके होते हैं, ये अपना साइज भी बढ़ा सकती हैं और ये अपना नंबर भी इंक्रीज कर सकती हैं। लेकिन जो सेल डिवाइड नहीं कर सकती वो तो वो सिर्फ क्या करेंगी, अपना साइज ही बढ़ा बढ़ा सकती हैं, क्योंकि इनके पास डिवाइड करने का ऑप्शन नहीं है। तो जो सेल नॉन डिवाइडिंग होती हैं, जो सेल डिवाइड नहीं कर सकती, उनके अंदर हमेशा हमेशा क्या पाई जाएगी, हाइपरट्रॉफी पाई जाएगी, क्योंकि वो डिवाइड तो कर ही नहीं सकती, यानी उनके अंदर हाइपरप्लेजिया तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वो डिवाइड नहीं कर सकती। तो वो सेल्स जो नॉन डिवाइडिंग नेचर की होती हैं, जो डिवाइड नहीं कर सकती, उनके हमेशा क्या पाई जाएगी, उनके अंदर हमेशा क्या पाई जाएगी, हाइपरट्रॉफी पाई जाएगी in the response to stress. लेकिन वो सेल्स जिनके अंदर कैपेबिलिटी है डिवीजन की, वो स्ट्रेस को कैसे रेस्पॉन्स कर सकती हैं, वो हाइपरप्लेजिया के थ्रू भी रेस्पॉन्स कर सकती हैं और हाइपरट्रॉफी के थ्रू। यानी जब वो साइज बढ़ाएँगी तो उनके अंदर हाइपरट्रॉफी हो रही होगी, और जब वो अपना नंबर बढ़ा रही हैं तो उनके अंदर क्या हो रहा होगा, हाइपरप्लेजिया हो रहा होगा। बात समझ में आ रही? बात समझ में आ रही कि अगर सेल डिवाइड कर सकती है तो अपना साइज भी बढ़ा सकती है और नंबर भी बढ़ा सकती है। साइज बढ़ा रही है तो हाइपरट्रॉफी और नंबर बढ़ा रही है तो हाइपरप्लेजिया। इतनी बात समझ में आ गई। अब चलो आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं। तो ऐसे इसका एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। वो ऑर्गन जो हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेजिया दोनों कर सकता है वो है यूटरस। यूटरस प्रेगनेंसी के दौरान हाइपरट्रॉफी भी शो करता है और हाइपरप्लेजिया भी शो करता है। यानी यूटरस की जो सेल्स होती हैं वो साइज भी इंक्रीज करती हैं और नंबर भी इंक्रीज करती हैं। बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो जो हाइपरट्रॉफी होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर वो दो तरह की हो सकती है। एक तो हो सकता होती है पैथोलॉजिक, यानी पैथोलॉजी की वजह से, और एक होती है फिजियोलॉजिक। कहने का मतलब क्या है, अगर मान लीजिए सेल का जो साइज किसी ऑर्गन के अंदर नॉर्मली बढ़ रहा है, यानी बिना किसी बीमारी के, बिना किसी डिसीज के, बिना किसी नॉर्मलिटी के एबनॉर्मेलिटी के, बिना किसी डिसीज के और बिना किसी एबनॉर्मेलिटी के नॉर्मली बढ़ रहा है, यानी नॉर्मल फिजियोलॉजी का पार्ट है, हमारी नॉर्मल बॉडी फंक्शनिंग का अगर पार्ट है तो, तो हम इसको बोलते हैं फिजियोलॉजिकल। क्या बोलते हैं? फिजियोलॉजिकल। दोबारा सुनो, अगर सेल का साइज नॉर्मली बढ़ रहा है बिना किसी डिसीज के और बिना किसी एबनॉर्मेलिटी के, सेल्स का साइज का बढ़ना एक नॉर्मल फिजियोलॉजी का पार्ट है। क्या है? नॉर्मल फिजियोलॉजी का पार्ट है, कोई भी डिसीज नहीं है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप जिम करने गए, ठीक है, आप जिम करने गए तो आपको अंदर कोई बीमारी तो है नहीं, ठीक है, आप जिम कर रहे हैं, जिम करने से क्या हो रहा है, वर्कलोड आ रहा है, और वर्कलोड आने की वजह से सेल का साइज बढ़ रहा है। वर्कलोड आने की वजह से क्या हो रहा है, सेल का साइज बढ़ रहा है। तो ये नॉर्मल फिजियोलॉजी है। ये क्या है? नॉर्मल फिजियोलॉजी है। तो ये नॉर्मल फिजियोलॉजी की वजह से सेल का साइज इंक्रीज हो रहा है, तो इसको हम बोलेंगे फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। क्या बोलेंगे? फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। यानी कि अगर आपकी सेल का साइज नॉर्मली वर्कलोड से बढ़ रहा है, किससे बढ़ रहा है? वर्कलोड से बढ़ रहा है, या फिर ग्रोथ फैक्टर की वजह से बढ़ रहा है, या हार्मोन्स की वजह से बढ़ रहा है, बट बट ये कोई बीमारी नहीं है, ये कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है, ये नॉर्मल फिजियोलॉजी का पार्ट है। तो ऐसी हाइपरट्रॉफी को हम बोलते हैं फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। और ये फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी आपको कहाँ देखने को मिलेगी? आप किसी एथलीट के अंदर जाइए या बॉडी बिल्डर के अंदर जाइए, तो बॉडी सॉरी बॉडी बिल्डर को देखिए तो बॉडी बिल्डर क्या करेगा, एक्स्ट्रा वर्कलोड ले रहा होगा, एक्स्ट्रा वर्कलोड लेगा तो उसकी जो स्केलेटल मसल्स होंगी उनका साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, यूट्रस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जब प्रेगनेंसी में जो यूट्रस होता है ना उसका साइज बढ़ जाता है, ये होता है नॉर्मल यूट्रस, मान लो है ना, यह है नॉर्मल यूट्रस, और प्रेगनेंसी में यूट्रस इतना बड़ा, तो क्या ये डिसीज है? प्रेगनेंसी कोई डिसीज है? नहीं है ना, एक तो नॉर्मल फिजियोलॉजी है। तो नॉर्मल फिजियोलॉजी के दौरान, नॉर्मल फिजियोलॉजी के दौरान अगर आपकी सेल्स का साइज बढ़ रहा है तो वो फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी है। क्या है? फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी है। वैसे ही ब्रीस्ट, प्यूबर्टी के टाइम पे, प्रेगनेंसी के टाइम पे और लैक्टेशन के टाइम पे ब्रीस्ट का जो साइज होता है वो बढ़ जाता है। तो क्या ये कोई एबनॉर्मेलिटी है? क्या ये कोई डिसीज है? नहीं ना। नॉर्मल फिजियोलॉजी की वजह से या नॉर्मल बॉडी फंक्शन की वजह से अगर आपकी बॉडी की सेल्स का साइज बढ़ रहा है तो इसको हम फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी बोलेंगे। लेकिन, लेकिन अगर सेल्स का साइज किसी डिसीज की वजह से बढ़ रहा है या किसी एबनॉर्मेलिटी की वजह से बढ़ रहा है तो उसको हम फिर बोलेंगे पैथोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। क्या बोलेंगे? पैथोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। अगर सेल का साइज किसी डिसीज की वजह से या किसी एबनॉर्मेलिटी की वजह से अगर बढ़ रहा है तो हम उसको क्या बोलेंगे? पैथोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। और इसका एग्जाम्पल है हाइपरट्रॉफी इन कार्डियक मसल्स। अगर मान लीजिए किसी का ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ जाए, क्या हो जाए, बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तो हार्ट में जो कार्डियक मसल्स होती है ना, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ना क्या कहलाएगा? हाइपरटेंशन। क्या बोलेंगे इसको साइंस की लैंग्वेज में? हाइपरटेंशन। कि अगर कोई हाइपरटेंशन का पेशेंट है तो इस हाइपरटेंशन की वजह से, इस इंक्रीजिंग बीपी की वजह से उसकी जो हार्ट की जो मसल्स होती हैं इन पे क्या पड़ता है? इंपैक्ट पड़ता है। और ये हार्ट की जो मसल की, हार्ट की जो मसल्स होती हैं इनका साइज क्या होता है? इंक्रीज हो जाता है। तो देखो यहाँ भी सेल्स हार्ट की जो मसल की जो सेल है, जिनको हम कार्डिक मसल बोलते हैं, क्या बोलते हैं? कार्डिक मसल बोलते हैं। इनका साइज इंक्रीज हो रहा है, इनका साइज इंक्रीज हो रहा है, लेकिन किसकी वजह से? डिसीज की वजह से, एबनॉर्मेलिटी की वजह से। बीपी हाई होना एक नॉर्मल फिजियोलॉजी नहीं है, ये एक एबनॉर्मेलिटी है, ये एक डिसीज है। तो यहाँ अगर किसी डिसीज की वजह से या किसी एबनॉर्मेलिटी की वजह से अगर मसल सेल का जो साइज है वो इंक्रीज हो रहा है तो हम ये क्या कहेंगे, इसको पैथोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी बोलेंगे, ठीक है। अब इसी चीज़ को हम डायग्राम से देखते हैं, डायग्राम से देखते हैं। मैं आपको डायग्राम बताऊं, दिखाऊंगा और आप बताओगे कि ये फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी है या फिर पैथोलॉजिकल। मान लीजिए कि ये जो आपका यहाँ दिख रहा है ये आपको नॉर्मल यूट्रस है। क्या है ये? नॉर्मल यूट्रस है, है ना, नॉर्मल यूट्रस। यहाँ आपको जो यूट्रस दिख रहा है ये यूट्रस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी है। प्रेगनेंसी में देख रहे हो यूट्रस का साइज कितना बड़ा हो रहा है प्रेगनेंसी में। बात समझ में आई? ये कैसे बड़ा होता है, ये कैसे बड़ा होता है? देखो जो आपका यूट्रस होता है ना, इसमें तीन लेयर होती हैं, ठीक है, तीन लेयर होती हैं, अंदर वाली एंडोमेट्रियम, बीच वाली मायोमेट्रियम और अंदर वाली पेरीमेट्रियम, है ना। तो जो मायोमेट्रियम होती है इसमें पाई जाती है स्मूथ मसल्स। क्या पाई जाती हैं? स्मूथ मसल पाई जाती हैं, स्मूथ मसल्स पाई जाती हैं। अब देखो होता क्या है कि प्रेगनेंसी के दौरान एक हार्मोन रिलीज होता है जिसका नाम है एस्ट्रोजन। क्या नाम है? एस्ट्रोजन। ये जो एस्ट्रोजन हार्मोन है ना, ये इस स्मूथ मसल पे आके एक्ट करता है और इन स्मूथ मसल्स का के अंदर, इन स्मूथ मसल के अंदर प्रोटीन और सेल ऑर्गेनली इनका फॉर्मेशन बढ़ा देता है। और जब इनके जब इस स्मूथ मसल के अंदर प्रोटीन और सेल ऑर्गेनली का नंबर बढ़ेगा तो ओवरऑल सेल का साइज भी बढ़ जाएगा। तो प्रेगनेंसी के दौरान क्या होता है कि जो ये यूट्रस था, क्या था? यूट्रस था, इसकी जो ये बीच वाली जो लेयर थी जिसको बोलते हैं मायोमेट्रियम, जिसके अंदर क्या थी? स्मूथ मसल थी। इन स्मूथ मसल पे प्रेगनेंसी के दौरान एक हार्मोन एक्ट करता है जिसको बोलते हैं एस्ट्रोजन। और ये एस्ट्रोजन क्या करता है, इन स्मूथ मसल के अंदर प्रोटीन का फॉर्मेशन और सेल ऑर्गेनली का फॉर्मेशन इंक्रीज कर देता है, जिससे सेल के अंदर का जो कंटेंट होता है वो बढ़ जाता है। और सेल के अंदर का जो कंटेंट बढ़ जाता है तो सेल की पूरा का पूरा साइज भी सेल का बढ़ जाता है, ठीक है। और उसकी वजह से आपका ये यूट्रस जो आपको दिख रहा है ये बड़ा दिख रहा है। अगर आप इसको बिल्कुल माइक्रोस्कोपली देखेंगे तो देखो यहाँ पे जो आपको ये जो दिख रही है ये स्मूथ मसल है। क्या है? स्मूथ मसल है नॉर्मल यूट्रस में। किसमें? नॉर्मल यूट्रस में, है ना, नॉर्मल यूट्रस में। लेकिन जब यही यूट्रस प्रेगनेंसी के दौरान होता है तो एक स्मूथ मसल इतनी बड़ी होती है, इतनी बड़ी होती है। तो क्या आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक का सफर? तो एक बात बताओ, प्रेगनेंसी होना क्या डिसीज है या कोई एबनॉर्मेलिटी है? नहीं ना, ये तो नॉर्मल फिजियोलॉजी है। तो यूट्रस के अंदर यूट्रस का साइज बढ़ना क्या कहलाएगा? फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी कहलाएगा। क्या कहलाएगा? फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी कहलाएगा, है ना, फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी कहलाएगा। तो यूट्रस का इंक्रीज होना, है ना, यूट्रस का साइज इंक्रीज होना या यूट्रस में सेल का साइज इंक्रीज होना ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या कहलाता है?
हार्मोन इंड्यूस एनलार्जमेंट। और हार्मोन इंड्यूस एनलार्जमेंट है, नॉर्मल फिजियोलॉजी है, तो क्या कहलाएगा? फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। इतनी बात समझ में आ गई? इतनी बात समझ में आ गई। चलो अब एक बात देख लेते हैं। मान लीजिए आप हैं और आप गए थे कहाँ पे? जिम करने, और जिम आपने की छः महीने, छः सात महीने आपने जिम की, वो आपकी जो मसल्स थी वो क्या हो गई? एकदम डोले सोले बन गए आपके। और जब आपके डोले सोले बन जाएंगे तो आपकी मसल इस तरीके से क्या हो जाएंगी? मोटी हो जाएंगी। और जो आपके मसल फाइबर्स थे, मसल फाइबर थे वो भी कैसे हो जाएंगे? मोटे मोटे। तो आपके मसल फाइबर क्या हो जाएंगे? मोटे मोटे हो जाएंगे और आपके डोले सोले बन जाएंगे। तो ये आपने कब बनी, आपकी ये मसल कब बनी? जब आपने स्ट्रेस लिया। क्या लिया? स्ट्रेस लिया, एक्सरसाइज की, वर्कलोड किया, ठीक है, वर्कलोड किया। तो इस स्ट्रेस या वर्कलोड की वजह से आपकी जो ये मसल्स थी, स्केलेटल मसल थी, ठीक है, इस एक्सरसाइज की वजह से ये जो स्केलेटल मसल्स थी इनके अंदर प्रोटीन का फॉर्मेशन बढ़ गया और सेल ऑर्गेनेली का फॉर्मेशन बढ़ गया, जिससे सेल के अंदर का जो कंटेंट था वो बढ़ गया और जिसकी वजह से सेल का साइज बढ़ गया। अगर मान लो आप जिम करना छोड़ दो, जिम करना छोड़ दो, तो आपकी मसल वापस कैसी हो जाएंगी? पतलों सी, छोटों सी, डोले सोले सब गायब हो जाएंगे, ठीक है। तो जो आपकी जो सेल पहले बढ़ गई है, सेल का जो साइज बढ़ गया है, इसका मतलब क्या हुआ था? सेल के अंदर हाइपरट्रॉफी हुई थी। क्या हुई थी? हाइपरट्रॉफी हुई थी, जिसकी वजह से मसल का जो साइज था वो क्या हो गया था? बढ़ गया था। तो क्या ये डिसीज है? क्या ये एबनॉर्मेलिटी है? नहीं ना, ये तो नॉर्मल फिजियोलॉजी है। तो hypertrophy in skeletal muscle, hypertrophy in skeletal muscle, ये भी किसका एग्जाम्पल है? फिजियोलॉजिकल एट्रोफी, फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी का, फिजियोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी का, ठीक है। चलो अब एक एग्जाम्पल लेते हैं पैथोलॉजिकल का, ये किसी डिसीज की वजह से सेल का साइज इंक्रीज हो गया हो। चलो तो देखो ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये आपकी कार्डियक मसल है। क्या है? कार्डियक मसल है, यानी आपके हार्ट की एक मसल है, ठीक है। ये नॉर्मल कंडीशन में है, किसमें? नॉर्मल कंडीशन में है। और ये जो आपको दिखा रहा है ये है कट सेक्शन ऑफ हार्ट, ये आपके हार्ट का एक कट सेक्शन है, ठीक है। यहाँ आप देख रहे हो ये जो नॉर्मल मसल सेल है, यहाँ जो सेल के बीच में जो गैप है वो कितना कम है, कितना कम है, आप देख रहे हो बहुत छोटा छोटा गैप है, है ना। चलो अब मान लीजिए किसी पर्सन को क्या हो गया, बीपी, को बीपी का प्रॉब्लम हो गया, उसका बीपी हाई रहता है, यानी हाइपरटेंशन रहती है। अब हाइपरटेंशन की वजह से क्या होता है, इंक्रीज ब्लड प्रेशर का जो इम्पैक्ट होता है वो इन कार्डियक मसल पे पड़ता है, और इस हाई बीपी हो, होने की वजह से इसकी जो मसल्स का जो साइज है वो क्या हो जाता है, इस तरीके से इंक्रीज हो जाता है। तो due to this high blood pressure muscle size increase, ठीक है, मसल साइज क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। तो अब इन सेल के बीच में आपको बड़ा बड़ा गैप देखने को मिलेगा। क्या दिखेगा? बड़ा बड़ा गैप देखने को मिलेगा। और यहाँ जो आपको दिख रहा था, ये देख रहे हो, ये स्पेस था, ये सारा स्पेस खत्म हो जाएगा। ये अब स्पेस इतना सारा रह गया, बस इतना सारा जो ये स्पेस था वो सारा इतना इतना स्पेस जो था वो सब कवर्ड हो गया। ये जो साइज यहाँ पे जो भी कार्डियक मसल फाइबर थे ना, इस जगह के जो भी कार्डियक मसल फाइबर थे, उन सब ने अपनी अपना साइज इंक्रीज कर लिया। और साइज इंक्रीज करने की वजह से, साइज इंक्रीज करने की वजह से जो ये गैप था, साइज इंक्रीज करने की वजह से, साइज इंक्रीज करने की वजह से जो ये गैप था ना, ये गैप फिल हो गया। क्या हो गया? ये गैप फिल हो गया, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है?
तो ये जो गैप था ये क्या हो गया, फिल हो गया, क्योंकि जो कार्डियक मसल फाइबर्स थे उन्होंने अपना साइज क्या कर लिया, इस तरीके से इंक्रीज कर लिया, और ये जो बीच में कैविटी थी ये भी क्या हो गई, डिसअपियर हो गई। तो यहाँ जो साइज बढ़ रहा है वो इंक्रीजिंग बीपी की वजह से बढ़ रहा है, यानी ये जो कार्डियक मसल फाइबर इस छोटे साइज से बड़े साइज में कन्वर्ट हुए थे, ये किसकी वजह से हुए थे, इस हाई बीपी की वजह से हुए थे, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हुए थे। तो जब हाई ब्लड प्रेशर की वजह से सेल का साइज इंक्रीज हो रहा है तो हम इसको बोलेंगे पैथोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी। क्या बोलेंगे, पैथोलॉजिकल हाइपरट्रॉफी बोलेंगे। चलिए आगे हम बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ हाइपरट्रॉफी के बारे में कि यह सेल का जो साइज है ये इंक्रीज क्यों होता है, हाइपरट्रॉफी होती क्यों है। तो देखो जब कभी भी हाइपरट्रॉफी जहां भी देखने को मिलती है तो सेल का साइज तभी बढ़ेगा जब सेल के अंदर का जो साइटोप्लाज्म है वो बढ़ेगा। सेल का अंदर का साइटोप्लाज्म बढ़ेगा, यानी सेल के अंदर जो प्रोटीन्स होंगी, प्रोटीन्स होंगी या फिर जो सेल ऑर्गेनली होंगी, इन सब का अमाउंट जो है वो बढ़ेगा। अगर सेल के अंदर प्रोटीन्स बढ़ती हैं, सेल ऑर्गेनली बढ़ती हैं, तो ओवरऑल क्या होता है, सेल का साइज भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। ठीक है, तो अब देखो प्रोटीन्स कैसे बनती हैं। तो प्रोटीन बनने का तरीका क्या है कि जीन, जीन से बनता है एमआरएनए और एमआरएनए से बनती है प्रोटीन। जीन से जब एमआरएनए बनता है तो इस प्रोसेस को बोलते हैं हम ट्रांसक्रिप्शन, और एमआरएनए से जब प्रोटीन बनती है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो ओवरऑल हमको इस ट्रांसक्रिप्शन और इस ट्रांसलेशन का जो रेट है वो बढ़ाना है, वो इंक्रीज करना है। अगर आप ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन का रेट बढ़ा देंगे तो प्रोटीन का फॉर्मेशन का रेट बढ़ जाएगा, और प्रोटीन के फॉर्मेशन का रेट बढ़ जाएगा तो ओवरऑल सेल का साइज भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, ये जो एग्जाम्पल है हम एक जनरली समझ रहे हैं, जनरल एक सेल में क्या होता है, क्या क्या तरीके होते हैं सेल के साइज को बढ़ने के। अगर मैं जनरल फिजियोलॉजी की बात करूं तो आपको पता है कि जो सेल का जो साइज इंक्रीज हो रहा था वो, अगर मैं नॉर्मली बात करूं तो नॉर्मली या तो वर्कलोड की वजह से हो रहा था, या हार्मोन्स की वजह से हो रहा था, या ग्रोथ रिसेप्टर की वजह, ग्रोथ फैक्टर की वजह से हो रहा था। सेल का जो साइज इंक्रीज कर रहा कर रहा था नॉर्मली, तो नॉर्मली सेल का जो साइज इंक्रीज कर रहा था या तो वर्कलोड की वजह से कर रहा था या हार्मोन के इफेक्ट की वजह से कर रहा था। जैसे मैंने आपको यूट्रस में बताया था कि यूट्रस में एस्ट्रोजन हार्मोन आके वर्क करता है स्मूथ मसल पे, किसकी, यूट्रस की, उसकी वजह से साइज इंक्रीज होता है, या फिर ग्रोथ फैक्टर की वजह से साइज इंक्रीज करता है। तो होता क्या है कि सेल में जो मेम्ब्रेन होती है, ये मान लीजिए आपकी सेल है, ठीक है, क्या है, सेल है, और ये क्या है आपकी सेल मेम्ब्रेन। तो इस सेल मेम्ब्रेन के पास रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है, वर्कलोड को सेंस करने के लिए अलग रिसेप्टर होते हैं, ठीक है, जिनको मैकेनिकल सेंसर बोल रहे हैं, जो इंटीग्री इंटीग्रिन प्रोटीन्स होती हैं, या फिर जो हार्मोन्स आते हैं उनको रिसीव करने के लिए अलग रिसेप्टर होते हैं। हार्मोन्स में भी एंजियोटेंसिन, एंजियोटेंसिन, ठीक है, और एंड्रीजर्निक हार्मोन होते हैं, ठीक है, ग्रोथ फैक्टर होते हैं, उनको भी रिसीव करने के लिए आ, क्या होते हैं, कुछ प्रोटीन्स होती हैं, कुछ रिसेप्टर होते हैं, जिनका नाम है टीजीएफ बीटा। क्या नाम है, टीजीएफ बीटा, ठीक है, ये क्या है, ग्रोथ फैक्टर है। तो हार्मोन हो, मैकेनिकल सेंस, मैकेनिकल एफर्ट जो होते हैं उनको रिसीव करने के लिए और ग्रोथ फैक्टर जो होते हैं उनको रिसीव करने के लिए क्या होती हैं, सेल मेम्ब्रेन के पास रिसेप्टर होते हैं, रिसेप्टर प्रोटीन होती हैं। तो मान लीजिए अगर कोई इंसान वर्कलोड कर रहा है यानी कि एक्सरसाइज कर रहा है तो उसके ये मैकेनिकल सेंसर क्या हो जाएंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ से इंफॉर्मेशन जाएगी। अगर मान लीजिए कोई हार्मोन आया है तो हार्मोन की इन्फ्लुएंस है, मान लो एस्ट्रोजन आया है तो वो जो हार्मोन के रिसेप्टर होंगे वो इस चीज़ को सेंस करेंगे, या कोई ग्रोथ फैक्टर आया है तो उस पर्टिकुलर ग्रोथ फैक्टर के लिए जो रिसेप्टर होगा वो उस चीज़ को क्या करेगा, सेंस करेगा। ये जब हम एक नॉर्मल बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ये जब रिसीव करते हैं इंफॉर्मेशन तो फिर ये क्या करते हैं, सेल के अंदर एक पाथवे होता है जिसको बोलते हैं सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे। क्या होता है, सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे होता है, उसको एक्टिवेट कर देते हैं। यानी जैसे ये, ये मैकेनिकल एफर्ट देखते हैं, यानी कोई बंदा एक्सरसाइज कर रहा है उसको सेंस करते हैं, या जब ये हार्मोन से मैसेज रिसीव करते हैं, या फिर ये ग्रोथ फैक्टर से जब मैसेज रिसीव करते हैं तो मैसेज रिसीव करने के बाद ये क्या कर देते हैं, एक्टिवेट कर देते हैं सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे को। किसको, सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे को एक्टिवेट कर देते हैं। और सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे जो होता है ये दो तरीके का होता है, एक होता है पी आई थ्री के पाथवे और एक होता है ए के टी पाथवे। तो इन दोनों पाथवे को क्या, क्या कर देते हैं, एक्टिवेट कर देते हैं। इन पाथवे के एक्टिवेट होने से क्या होता है कि जो ट्रांसक्रिप्शन करने वाले जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। क्या होते हैं, इस ट्रांसक्रिप्शन को करने वाले जो फैक्टर होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। और एक बार अगर ट्रांसक्रिप्शन हो गया तो फिर ट्रांसलेशन होता ही होता है। तो इस सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे की हेल्प से जो क्या होता है, ये जो ट्रांसक्रिप्शन वाले जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं उनको एक्टिवेट कर दिया जाता है। और जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं वो होते हैं G A T A four, N F A T और एम ई एफ टू, ठीक है। ये जो फैक्टर्स हैं मान लीजिए इनको एक्टिवेट कर दिया जाता है, तो ये अगर फैक्टर एक्टिवेट हो जाएंगे तो ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा, और एक बार ट्रांसक्रिप्शन हो गया तो ट्रांसलेशन तो होगा ही होगा। तो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन होने की वजह से क्या होगा, सिंथेसिस ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होगा। क्या होगा, सिंथेसिस ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, या फिर आप कह दीजिए सिंपल सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स होगा, प्रोटीन का सिंथेसिस होगा। जब प्रोटीन का सिंथेसिस होगा तो उन प्रोटीन की हेल्प से जो वर्क परफॉर्मेंस होगी सेल की वो बढ़ जाएगी, ठीक है। या एंजाइम का फॉर्मेशन होगा तो एंजाइम का फॉर्मेशन होने से जो परफॉर्मेंस है सेल की वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अब क्या होता है कि ये जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं ये क्या करते हैं, कुछ जीन्स को एक्टिवेट कर देते हैं। उन जीन्स को एक्टिवेट कर देते हैं जो जीन्स हमारे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट या फीटल डेवलपमेंट के टाइम पे ही एक्टिव थे। देखो कुछ जीन्स होते हैं जो हमारे फीटल डेवलपमेंट के टाइम पे तो एक्टिवेट होते हैं, बट आफ्टर डिलीवरी वो क्या हो जाते हैं, कह सकते हैं आप इनएक्टिव फेज में चले जाते हैं। तो ये जो फैक्टर्स थे ये क्या करते हैं, उन जीन्स को एक्टिवेट कर देते हैं जो कहाँ कब एक्टिव थे, हमारे एम्ब्रियोनिक कंडीशन में एक्टिव थे, ठीक है। उन जीन्स को क्या कर देते हैं, री एक्सप्रेस कर देते हैं। तो जो सोए हुए, कह सकते हैं सोए हुए सैनिक थे वो तुम्हारे, तो उन सोए हुए सैनिकों को भी जगा देते हैं। जब वो सोए हुए सैनिक जग जाते हैं तो वो भी क्या करते हैं, वो जीन्स भी क्या करते हैं, प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं या फिर एंजाइम्स का फॉर्मेशन करते हैं, और वो प्रोटीन और एंजाइम्स जो होते हैं वो आपकी वर्क परफॉर्मेंस बढ़ाने में हेल्प करते हैं और वर्कलोड को कम करने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से आप क्या करते हैं, उस आने वाले स्ट्रेस को ओवरकम करते हैं, ठीक है। तो this was about mechanism of hypertrophy. अब हम बात करते हैं कि इस हाइपरट्रॉफी की वजह से मॉर्फोलॉजी पे क्या फ़र्क पड़ता है ऑर्गन की। तो ऑर्गन का जो साइज़ होता है वो इंक्रीज हो जाता है और ऑर्गन पहले से क्या हो जाता है, हैवी हो जाता है वेट में। So it was all about hypertrophy. ये लेक्चर आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिए, बताइए, और आपको किस लेक्चर पर वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you and have a nice day.